दुनिया का सबसे तेज और सबसे ऊंची उड़ान भरने वाला फाइटर जेट कौन सा है? दरअसल MiG 25 जो कि एक सोवियत युग का इंटरसेप्टर है, जिसे कि लॉकहीड U2 और SR black 71 Blackbird जैसे जो दिग्गज इंटरसेप्टर विमान है, उन्हें रोकने के लिए इसे बनाया गया था। फ्लाइट सेफ्टी के कारणों से MiG 25 को मैक 2.83 की टॉप ऑपरेशनल स्पीड तक मंजूरी दी गई थी, लेकिन ये मैक 3 की सीमा को भी पार कर गया जब इसे मैक 3.2 की स्पीड से सिनाई प्रायद्वीप से पार करते हुए देखा गया, तब इस रिकॉर्ड को दर्ज किया गया। हालांकि इस दौरान इसके इंजन खराब हो जाने की वजह से ये स्क्रैप्ड हो गया। ऐसा करने वाला ये एकमात्र फाइटर जेट बन गया। MiG 25 पैंतीस हजार मीटर यानी करीबन एक लाख पंद्रह हजार फीट की सीमा को पार करने वाला पहला फाइटर जेट बन गया और इसे उड़ाने वाले टेस्ट पायलट अलेक्जेंडर फेडोटोव के द्वारा आश्चर्यजनक सैंतीस हजार छह सौ पचास मीटर तक पहुंचने का एक रिकॉर्ड भी बन गया, जिन्होंने अपने समय में करीबन 18 विमानन यानी कि एविएशन रिकॉर्ड्स अपने नाम किए थे। और ये रिकॉर्ड आज भी कायम है, जो कि इस बात को दर्शाता है कि जो कि रशियन इंजीनियरिंग का एक बहुत बढ़िया प्रमाण माना जाता है। वहीं इंडियन एयरफोर्स की बात की जाए तो सबसे तेज और सबसे ऊंची उड़ान भरने वाले फाइटर जेट का खिताब भी MiG 25 के पास है। MiG 25 RB का इस्तेमाल मुख्य रूप से रिकॉन मिशंस के लिए किया गया था, जो कि उन्नीस सौ सत्तानवे में छियासठ हजार यानी कि 66,000 फीट की ऊंचाई पर वो भी मैक 2 के स्पीड के बैरियर को पार करते हुए पहुंच गया था। और दोस्तों, एक टोही मिशन के दौरान यानी कि इस्लामाबाद तक इसके ध्वनि की आवाज सुनाई दी थी। उस दौरान ये फाइटर जेट एक टोही मिशन पर था, जो कि पाकिस्तान के हवाई क्षेत्र से बाहर निकला। भारतीय वायुसेना ने 25 अक्टूबर उन्नीस सौ पचानवे यानी कि 1995 को ऑब्जर्वेशन के दौरान सूर्य ग्रहण की तस्वीरें भी ली। उस दौरान ये 25,000 मीटर यानी कि बयासी हजार फीट की ऊंचाई पर पहुंचा। हालांकि भारतीय वायुसेना के पास मौजूद सुखोई थर्टी एम के आई एक बेहद ताकतवर और एक अच्छा विमान है, लेकिन MiG 25 की तुलना में यह फाइटर जेट छप्पन हजार फीट की अधिकतम यानी कि मैक्सिमम फ्लाइट सर्विस सीलिंग के साथ है और ये मैक 2 की अधिकतम गति तक पहुंच सकता है। सो ऐसे में दोस्तों, दुनिया का सबसे तेज और सबसे ऊंची उड़ान भरने वाला फाइटर जेट MiG 25 है और आगे कितने सालों तक रहेगा ये बता पाना मुश्किल है। फिलहाल आपको क्या लगता है MiG 25 के बारे में, आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। साथ ही दोस्तों, स्पीड बहुत ज्यादा जरूरी हो जाती है एक कॉम्बैट सिचुएशन में, युद्ध के मैदान में, इसीलिए MiG 25 का कोई तोड़ नहीं था उस दौरान अमेरिका के पास। फिलहाल इस पूरे सिनेरियो पे आप क्या कहना चाहेंगे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस फाइटर जेट का इस्तेमाल इंडियन एयरफोर्स भी कर चुकी है। मिलता हूं नई जानकारी के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।